नमस्कार, आपका स्वागत है। महान आचार्य शुक्राचार्य ने अपनी नीति में ऐसे छह पुरुषों के बारे में बताया है जो अत्यंत क्रूर अथवा आततायी होते हैं। किसी भी स्त्री को ऐसे पुरुषों से सावधान रहना चाहिए, नहीं तो वह उनके प्राणों पर भी संकट खड़ा कर सकता है। दोस्तों, शुक्राचार्य दानवों के गुरु थे, परंतु उनकी नीतियां संसार की सर्वश्रेष्ठ नीतियों में से एक मानी जाती है। शुक्राचार्य ने अपनी नीति में स्त्री और पुरुषों के कई लक्षणों के बारे में बताया है। किस प्रकार की स्त्रियां दुष्ट एवं चरित्रहीन होती है तथा किस प्रकार के पुरुष नीच होते हैं, इस विषय पर भी महत्वपूर्ण ज्ञान दिया है। अगर आप जीवन में कभी धोखा खाना नहीं चाहते तथा समृद्धि से भरपूर जीवन व्यतीत करना चाहते हैं तो आपको शुक्राचार्य की नीति अवश्य पढनी चाहिए। आज हम आपको बताने जा रहे हैं शुक्राचार्य जी ने बताए हुए ऐसे छह पुरुषों के बारे में जो अत्यंत क्रूर होते हैं अथवा आततायी होते हैं। इनके साथ रहना तो दूर, इनके निकट भी जाना मृत्यु को आमंत्रण देने के बराबर है। स्त्रियों को तो ऐसे पुरुष से सदैव सावधान रहना चाहिए। तो आइए जान लेते हैं। लेकिन दोस्तों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप ऐसी आध्यात्मिक जानकारी वाले वीडियो देख सके। शुक्राचार्य अपने श्लोक में कहते हैं, अग्नि दो गरदश्चैव शस्त्रोन्मत्तो धनापह क्षेत्रदार हरश्चैतान षड विद्या ततायिनः। इस श्लोक में उसका वर्णन किया है। पहली बात, आग लगाने वाला। शुक्राचार्य के अनुसार जो पुरुष दूसरों के घरों में आग लगाता है, दूसरों की आजीविका को नष्ट करने का प्रयास करता है अथवा दंगों में शामिल होकर अकारण ही आगजनी करता है, ऐसा पुरुष आततायी होता है। ऐसे पुरुष को ना ही समझ होती है और ना ही मान सम्मान की परवाह। ऐसे पुरुष अपने क्रोध को वश में नहीं कर सकते। इन्हें मौका मिलने पर ये किसी के भी साथ बुरा कर सकते हैं। अतः ऐसे पुरुषों से दूर ही रहना उचित है। ऐसे पुरुष शत्रुता होने पर आपके प्राणों पर भी संकट खड़ा कर सकते हैं। दूसरा है विष देने वाला। यहाँ पर शुक्राचार्य कहते हैं, जो पुरुष किसी से शत्रुता होने पर उन्हें विष खिलाकर मारने के बारे में सोचता है अथवा उनका बुरा करने के बारे में बातें करता है, तो ऐसे लोगों से सावधान रहना चाहिए। अथवा ऐसा पुरुष जो दूसरों से द्वेष करता हो और उनके अन्न में थूकता हो अथवा अन्न को गंदा करके दूसरों को खिलाता हो, तो ऐसा पुरुष भी पापी होता है। इनसे बढ़कर क्रूर कोई नहीं। ऐसे दुष्ट पुरुष के घर भोजन करने के लिए जाने से पहले एक बार अवश्य सोचना चाहिए, नहीं तो यह आपके साथ अनिष्ट कर सकता है। तीसरा व्यक्ति है शस्त्र उठाने वाला। शुक्राचार्य के अनुसार अगर कोई पुरुष बात बात पर शस्त्र उठाता है अथवा क्रोध आने पर तुरंत प्रहार करता है तो इनसे दूर रहना ही बेहतर है। एक आततायी पुरुष अपने क्रोध पर नियंत्रण नहीं कर पाता, वह दूसरों द्वारा थोड़ा सा भी भूलवश अपमान हो जाए तो उस पर हाथ उठाता है अथवा दूसरों द्वारा भूल होने पर क्षमा नहीं करता। वह अत्यंत क्रूर है। स्त्रियों को ऐसे पुरुष का त्याग जल्दी ही कर देना चाहिए, नहीं तो वह उनके प्राण भी ले सकता है। ऐसे पति के साथ रहने वाली स्त्री का जीवन नरक तुल्य होता है। नंबर चार, धन लूटने वाला। शुक्राचार्य कहते हैं, जो पुरुष दूसरों का धन लूटता है अथवा दूसरों द्वारा धन मिलने पर उसे वापस नहीं करता और स्वयं के ही पास रख लेता है, अपनी गंदी आदतों को पूर्ण करने के लिए चोरी करता है तथा दूसरों की चीजें चुरा कर बेचता है, ऐसा पुरुष भी क्रूर होता है। इन्हें धन के अलावा किसी की परवाह नहीं होती। ऐसे व्यक्ति से मित्रता करने पर वे आपके घर की चीजें चुरा कर बेच सकते हैं अथवा आपका धन भी चुरा सकते हैं। अतः इनके साथ रहना बिल्कुल भी सही नहीं। नंबर पांच, खेत छीनने वाला। जो व्यक्ति दूसरों की जमीन पर अचानक कब्जा कर लेता है अथवा दूसरों की जमीन पर अपना हक दिखाता है तो वह भी अत्यंत क्रूर है। व्यक्ति को चाहिए कि वह अपनी जमीन पर कभी किसी पराये व्यक्ति को रहने के लिए स्थान ना दे, नहीं तो वह कालांतर में उस जमीन पर अपना हक दिखाकर आपकी जमीन छीन सकता है। नंबर छह, दूसरों की स्त्री छीनने वाला। शुक्राचार्य के अनुसार जो पुरुष दूसरों की पत्नी को छीनने का प्रयास करता है अथवा दूसरों की स्त्रियों के साथ दुष्कर्म करने की कामना करता है, वह आततायी होता है। ऐसे पुरुष दूसरों की पत्नियों को अपनी काम पिपासा मिटाने के लिए मोहित करते हैं और उसे पथभ्रष्ट कर देते हैं। ऐसे पुरुषों से कभी मित्रता नहीं करनी चाहिए जो दूसरों की पत्नी को छीनने का प्रयास करते हो। तो दोस्तों, ये थे वो छह पुरुष जिन्हें अत्यंत क्रूर कहा जाता है। क्या आपका सामना किसी ऐसे व्यक्ति से हुआ है तो कमेंट करके अवश्य बताएं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। धन्यवाद।